नमस्कार बच्चों तो हम पढ़ चुके हैं कि Kutaj कहाँ पनपता है। यह शिवालिक श्रृंखला के निचले हिस्से में पनपता है। यह पेड़ कैसा है? ठिगना सा पेड़ है, हरा भरा है और इसकी जो जड़ है बहुत गहरी बैठी होती है। मतलब वहाँ जो शिवालिक श्रृंखला वह बहुत ही रूखी सूखी और बेजान है। वहाँ पर कोई पेड़ पौधे नहीं पनपते, कहीं भी पेड़ नज़र नहीं आता। वहाँ पे कठिन पाषाण है, ये चारों तरफ पत्थर है और क्या है वहाँ पर यह Kutaj वृक्ष जो है कठिन परिस्थिति के साथ जूझते हुए पनपता रहता है और उस उसी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें भी Kutaj की तरह हमारे देश के साथ युद्ध करके, मतलब इस परिस्थिति के साथ, कठिन परिस्थिति के साथ किस प्रकार जूझकर हमें लड़ना चाहिए। अब Kutaj नाम जब उन्हें याद नहीं आता तो वे सोचते हैं कि अगर इसे कुछ भी नाम दिया जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है, पर वे कहते हैं कि नहीं, रूप तो व्यक्ति सत्य है, सत्य है और नाम जो है वह समाज सत्य है। तो जो जिसका जो नाम है उसे उसी नाम से क्या है समाज में स्वीकृति मिलती है, उसी नाम से पहचाना जाता है। आगे हम पढ़ेंगे, आप अगला पृष्ठ खोलिए। इस गिरिकूट बिहारी का नाम क्या है? अब लेखक के मन में यही घूमता रहता है कि आखिर उस पेड़ का नाम क्या है। गिरिकूट बिहारी, गिरिकूट इसलिए कहा गया है, गिरी यानी पर्वत, कूट यानी शिखर। तो ये पर्वत की चोटी का नाम क्या है, मतलब वहाँ पर जो पेड़ पनपता है उस पेड़ का नाम क्या है। लेखक को किसी प्रकार से याद नहीं आ रहा था, पर जब तक नाम नहीं आता याद आता तो उनका मन व्याकुल हो जा रहा था। मन दूर दूर तक उड़ रहा है, देश में और काल में मनोरथ नामा गति न वृद्धते। मतलब उनका जब तक नाम याद नहीं आ रहा था, Kutaj वृक्ष का नाम याद नहीं आ रहा था, तो वे बहुत दूर तक सोचते रहते, पर किसी प्रकार से वह नाम उनके दिमाग में नहीं आ रहा था। अचानक क्या है उन्हें याद आया, अरे यह तो Kutaj है। फिर अचानक उन्हें याद आता है, बहुत सोचने के बाद कई दिनों से उसके दिमाग में घूम रहा था कि याद आया कि यह तो और कुछ नहीं Kutaj वृक्ष है। संस्कृत साहित्य का बहुत परिचित किंतु कवियों द्वारा अवमानित, यह बहुत ही परिचित नाम है मगर कवियों द्वारा यह अवमानित है। यह छोटा सा शानदार वृक्ष Kutaj है। तो ये जो Kutaj है उसको उतना महत्व नहीं दिया गया है, कवियों द्वारा उतना महत्व क्या है इस Kutaj वृक्ष को नहीं दिया गया है। आप लोगों ने भी शायद कभी इस Kutaj वृक्ष के नाम के बारे में नहीं सुना होगा, क्योंकि इससे उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया गया है।
कुटज कहा गया होता तो कदाचित ज़्यादा अच्छा होता, पर नाम इसका चाहे कुटज ही हो, विरुद्ध तो निस्संदेह कूटज होगा। तो लेखक कहते हैं कुटज का में छोटी ऊ है तो शायद कूटज भी हो सकता, का में बड़ी ऊ कूटज, ठीक है ना, होगा। गिरिकूट का उत्पन्न होने वाले इस वृक्ष को कूटज कहने में विशेष आनंद मिलता है। तो इस पहाड़ में, पहाड़ की चोटी में यह जो है उत्पन्न होने के कारण इसे विशेष आ, क्या है, लेखक को काफ़ी आनंद मिलता है। बहरहाल यह कुटज कुटज है, मनोहर कुसुम स्तबकों से झबराया उल्लास लोल चारुस्मित कुटज जी भर आया। कालिदास ने आषाढ़ से प्रथम दिवस है, इसको तुम अंडरलाइन करो दो, करोगे, कालिदास द्वारा जो रचित है आषाढ़ से प्रथम दिवसे में रामगिरी पर यक्ष को जब मेघ की अभ्यर्थना के लिए नियोजित किया गया था, यक्ष को जब मेघ के मेघ के लिए अभ्यर्थना यहाँ पे मतलब अंजलि देने के लिए जब उन्हें भेजा गया था, नियोजित किया था, तो उन्हें कोई फूल तब वहाँ पर नहीं मिला था। मैंने आपको पहले ही कहा कि शिवालिक श्रृंखला में कोई फूल नहीं पनपता, कहीं कोई दूर दूर तक कोई पेड़ पौधे नहीं है, यहाँ तक घास तक सूख चुके हैं, वहाँ पर क्या है सिर्फ कुटज वृक्ष ही पनपते हैं और उसमें क्या है फूल होते हैं, सफ़ेद रंग का फूल खिलता है। तो वहाँ पर जब अभ्यर्थना के लिए नियो नियोजित किया गया था तो ताजे ताजे कुटज पुष्पों की अंजलि देकर ही संतोष करना पड़ा था और उस वक्त क्या है कुटज फूल से ही उन्हें संतोष करना पड़ा था, कुटज फूल से ही उन्होंने अंजलि दी थी। यह और बात है कि आज आषाढ़ का नहीं जुलाई का पहला दिन है, मगर फर्क भी कितना है। बार बार मन विश्वास करने को उतारू हो जाता है कि यक्ष बहाना मात्र है। कालिदास ही कभी शापे नास्त गामित महिमा होकर रामगिरी पहुँचे थे। यक्ष तो नाम के वास्ते है, वो नहीं कहते, वे कहते हैं खुद कालिदास जी खुद कहाँ पहुँचे थे, रामगिरी पहुँचे थे और वहीं पर उन्होंने अपने हाथों से कुटज फूल को लेकर क्या किया था, कुटज फूल से ही उन्होंने अंजलि अर्पित की थी। उस समय और कोई फूल नहीं मिला होगा। कुटज कुटज फूल से अंजलि देने का कारण क्या था कि वहाँ पर उन्हें और कोई फूल नहीं मिला था। कुटज ने उनके संतप्त चित्त को सहारा दिया था, बड़ भागी फूल है। अब देखो कुटज को बहुत ही भाग्यवान मतलब भाग्यशाली फूल कहा गया है, बड़ भागी फूल मतलब बहुत ही भाग्य वाला कहा गया है। धन्य हो कुटज, यहाँ पे देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, धन्य हो कुटज तुम गाड़े के साथी हो। गाड़े का साथी यानी तुम्हारे विपत्ति का साथी, जब तुम्हारा दिन बुरा जाता है, बुरे वक्त के साथी, अगर मुहावरा है गाड़े का साथी अगर आता है तो लिखोगे बुरे वक्त का साथी, ठीक है। तो यहाँ पर किसे कहा गया है गाड़े वक्त का साथी? Kutaj को कहा गया। वन मार्क्स का क्वेश्चन भी आ सकता है, गाड़े का साथी किसे कहा गया, या मुहावरा में आ सकता है कि गाड़े का साथी का अर्थ क्या है, मतलब बुरे वक्त का साथी। उत्तर की ओर सिर उठाकर देखता हूँ, सुदूर तक ऊंची काली पर्वत श्रृंखला छाई हुई है और एकाध सफ़ेद बादल के बच्चे उससे लिपटे खेल रहे हैं। तो दूर दूर तक लेखक कहते हैं ना कहीं भी कुछ नज़र नहीं आता, सिर्फ कुछ पहाड़ों में जो है, पहाड़ी श्रृंखला में क्या है, कुछ सफ़ेद बादल है और Kutaj वृक्ष है, इसके अलावा और कुछ नहीं है, सिर्फ बेरुखी जो है, मतलब एकदम चट्टान है, ठीक है, चट्टान के अलावा और कुछ नज़र नहीं आता। मैं भी इन पुष्पों का अर्थ उन्हें चढ़ा दूं, पर काहे वास्ते, लेकिन बुरा भी क्या है। फिर वे सोचते हैं क्यों ना मैं भी इसी फूल से, से क्या करूं, वहाँ पर मैं अंजलि चढ़ा दूं। अगला पैराग्राफ देखो, Kutaj के ये सुंदर फूल बहुत बुरे तो नहीं हैं। तो वे कहते हैं Kutaj का जो फूल है इतना बुरा भी नहीं है, काफ़ी खूबसूरत है। जो कालिदास के काम आया हो, तो ये क्या है, Kutaj फूल जो है ये कालिदास के काम आया था। उन्होंने क्या किया था, रामगिरी बैठे क्या किए थे, इसी फूल से उन्होंने अंजलि अर्पित की थी। कालिदास के काम आया तो उसे ज़्यादा इज्जत मिलनी चाहिए। देखो बाकी लेखकों ने, कवियों ने Kutaj फूल को इज्जत नहीं दी, तो वे कहते हैं जब कालिदास के काम आया तो इस फूल को क्या है, इज्जत मिलनी चाहिए। मिली कम है मगर जितना मिलना चाहिए था उतनी इज्जत क्या है इस फूल को नहीं मिला है। पर इज्जत तो नसीब की बात है। अब इज्जत मिलना भी क्या है, नसीब की बात होती है। कई काफ़ी लोग तो ऐसे होते हैं कई काम में आ जाते हैं पर उसको क्या है उतनी इज्जत नहीं मिलती। तो यहाँ पर उन्होंने उदाहरण के तौर पर रहीम से की है। रहीम जो दोहे लिखा करते थे, वे चौदहवीं शताब्दी के थे, तो वही वे उदाहरण के तौर पर रहीम से कहते हैं, रहीम को मैं बड़े आदर के साथ स्मरण करता हूँ। तो वे रहीम को याद करते हैं। दरियादिली आदमी थे, पाया सो लुटाया, मतलब वे उनका दिल बहुत बड़ा था, वे लोगों पर पर बहुत क्या करते थे, लुटाते थे। उन्हें जो भी मिलता था वो गरीबों में दान कर देते थे, ठीक है। तो वही कहा गया, उन, उन्हें जो भी मिलता था वो लोगों में लुटा देते थे। वे हमेशा दूसरों के बारे में सोचते थे। लेकिन दुनिया है कि मतलब से मतलब है, रस चूस लेती है, छिलका और गुठली फेंक देती है। पर लोगों को क्या है, रस चूस लेते हैं मतलब और छिलका और गुठली फेंक देते हैं। मतलब इंसान क्या करते हैं, फ़ायदा तो ले लेते हैं, उसके बाद उस उसको फेंक देते हैं, निचोड़ कर फेंक देते हैं।
लोगों से क्या है, काम निकलवा लेते हैं, जब उनका मतलब मिट जाता है तब उसकी कोई इज्जत नहीं होती, जिससे कोई पूछता भी नहीं है। सुना है रस चूस लेने के बाद रहीम को भी फेंक दिया गया था। यहाँ तक रहीम को भी क्या है, उससे जो है उनसे दोहा लिखवा लेते, मतलब दोहा वो बादशाह का क्या है, आ, ये बादशाह ने अपने पास रखा था, उन्होंने अपने इलाके में रखा था और वे आ, क्या करते थे, वहीं पर वे अपना दोहा सुनाते थे, बादशाह खुश रहते थे। मगर उसके बाद क्या है, रहीम से जब मतलब हो गया, उन्होंने उन्हें भी क्या कर, क्या है, अपने इलाके से, दरबार से उन्हें निकाल दिया था। वे दरबारी कवि थे। एक बादशाह ने आदर के साथ बुलाया, दूसरे ने फेंक दिया। ठीक है, आदर सम्मान के साथ उन्हें बुलाया गया था, दूसरे दरबार बादशाह ने उन्हें क्या है, दरबार से निकाल फेंका था। हुआ ही करता है, इससे रहीम का मोल घट नहीं जाता। जब निकाल भी दिया, मगर उनका दोहा देखो आज भी प्रचलित है। वही कह रहे हैं, अगर इज्जत जिसे मिलती है वह ज़िंदगी भर रहती है। उनकी फकड़ाना मस्ती कहीं गई नहीं, अच्छे भले कदरदान थे, तो उनको चाहने वाले भी लोग काफ़ी थे। उनके दोहे को का, को काफ़ी प्रचलित, उनकी दोहे जो हैं वे काफ़ी प्रचलित भी हुए। लेकिन बड़े लोगों पर भी कभी-कभी ऐसी तृष्णा सवार होती है कि गलती कर बैठते हैं। देखो गलतियां तो सभी से होते हैं, मन खराब रहा होगा, लोगों की बेरुखी और बेकदरदानी से मुरझा गए होंगे। ऐसी ही मनस्थिति में उन्होंने विचारे Kutaj को भी एक चपत लगा दी। तो हो सकता है किसी कारणवश उनका मन भी बिगड़ गया होगा या किसी कारणवश, बट उसके लिए उन्हें ज़िंदगी भर के लिए निकालना भी ठीक नहीं था लोगों के हृदय से। इसलिए झुंझलाए थे, कहा दिया, वे रहीम अब बिरच कहाँ, जिनकर छां गंभीर, बागन बिच बिच देखियत सेहुड़ Kutaj करीर। तो इसका अर्थ हम देखो यहाँ पढ़ेंगे, गोया Kutaj अदना सा बिरछा हो, छां ही क्या बड़ी बात है, फूल क्या कुछ भी नहीं। तो लेखक कहते हैं भाई सिर्फ पेड़ छाया ही दे हर वक्त, मतलब हमेशा काम आए ऐसा नहीं है, कभी-कभी वह फूल भी देती है। जब पेड़ के पत्ते झड़ जाते हैं वहाँ पर शायद कुछ फूल ही खिले रहते हैं। छाया के लिए ना सही, फूल के लिए तो सम्मान हो देना चाहिए। तो क्या है, अगर छाया ना दे सके मगर कम से कम फूल के लिए तो पेड़ को सम्मान मिलना चाहिए। मगर कभी-कभी कवियों का भी मूड खराब हो जाया करता है। तो ऐसा नहीं है कि कवि का मूड हमेशा ठीक रहे, कभी-कभी कवियों का भी मूड खराब हो सकता है। वे भी गलत बयानी के शिकार हो जाया करते हैं। कभी-कभी उन लोग भी गलत बयानी, मतलब लोग जो हैं बैठे ही रहते हैं निंदा करने के लिए। फिर बागों में गिरिकुट बिहारी Kutaj का क्या तुक है। तो यहाँ पर कहा गया है भला फिर यहाँ पे Kutaj को क्या कहना, लोग तो मतलब अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, कुछ लोग उनकी तुल, तुलना मतलब क्या है, दूसरे पौधों से करते हैं, पर ऐसा नहीं करना चाहिए। सभी की अपना अपना व्यक्तित्व होता है। तो आशा करते हैं यहाँ तक समझ में आया होगा। आगे सुनो, कुटज अर्थात जो कूट से पैदा हुआ है। आगे लेखक जो है कहते हैं कुटज क्या है। कुटज का अर्थ मतलब कूट से पैदा होना। कूट यहाँ पे इसका दो अर्थ बताया गया है। देखो, एक कूट यानी घड़ा, घड़ा घड़ा समझते हो ना, मटका जिसे कहते हैं घड़ा, और क्या है, घर को भी कहते हैं। तो लेखक कहते हैं कूटज, इसका अर्थ दो है, एक है घड़ा और दूसरा है घर। अर्थात घड़े से उत्पन्न होने के कारण प्रतापी अगस्त्य मुनि भी कुटज कहे जाते हैं। तो कहा गया है कि अगस्त्य मुनि कहा जाता है, मतलब कि अगस्त्य मुनि का जन्म घड़े से हुआ है, मतलब उत्पन्न वे घड़े से हुए हैं, इसलिए उसे कुटज भी कहा गया है। अगस्त्य मुनि को कुटज नाम से भी जाना जाता है। घड़े का तो से तो उत्पन्न क्या होंगे, कोई और बात होगी, पर लेखक कहते भला घड़े से उत्पन्न होना यह कुछ असाधारण बात सी लगती है, कोई और बात हो सकती है। संस्कृत में कुटहारिका और कुटकारिका दासी को कहते हैं। वे कहते हैं, देखो कुटहारिका और कुटकारिका, इसे क्या कहते हैं, अंडरलाइन करना, कुटहारिका और कुटकारिका, इसे मतलब दासी को कहते हैं। हो सकता है क्या कि वे दासी के पुत्र थे, इसलिए उनका नाम कुटज पड़ा होगा। क्यों कहते हैं कुटिया या कुटीर शब्द भी कदाचित इसी शब्द से संबद्ध है। यहाँ तक कुटिया या कुटीर भी कुटज से ही संबंधित है। क्या इस शब्द का अर्थ घर ही है? हो सकता है कुटज का अर्थ घर हो। घर में कामकाज करने वाली दासी कुटकारिका और कुटकाहारिका कही ही जा सकती है। तो घर में जो काम करते हैं उसे भी हम क्या है, कुटकारिका या कुटहारिका कह सकते हैं। तो कुटज शब्द के कई अर्थ निकलते हैं। एक जरा गलत ढंग की दासी, मतलब जो लोग बुरे काम करते हैं, ऐसी तरह की दासी को हम कूटनी कहते हैं। तो यह कूटनी भी कहा जा सकता है। संस्कृत में उसकी गलतियों को थोड़ा अधिक मुखर बनाने के लिए उसे कुट्टनी कहा, कह दिया गया है। अगस्त मुनि भी नारद जी की तरह दासी के पुत्र थे क्या? तो लेखक कहते हैं क्या अगस्त्य मुनि भी नारद की तरह दासी के पुत्र तो नहीं थे, क्योंकि नारद जी भी दासी के पुत्र थे और दासी के पुत्र होने के नाते शायद उनका नाम कुटज पड़ा होगा। घड़े में पैदा होने का तो कोई तुक नहीं है, न मुनि कुटज के सिलसिले में न फूल कुटज के। तो यहाँ पर वे कहते हैं कि यहाँ पर घड़े से शायद कोई संबंध नहीं है। फूल गमले में होते अवश्य हैं, पर कुटज तो जंगल का सैलानी है। कुटज फूल जो है वह जंगल का सैलानी है, घड़े में पैदा नहीं होता। उसे घड़े या गमले में क्या लेना देना, शब्द विचारों तक अवश्य है। कहाँ से आया, मुझे तो इसी में संदेह है कि यह आर्य भाषाओं का शब्द भी है या नहीं, आखिर यह आर्य भाषा भी है या नहीं, इस पर भी वे विचार करते हैं। एक भाषा शास्त्री किसी संस्कृत शब्द को एक से अधिक रूप में प्रचलित पाते थे तो तुरंत उसकी कुलीनता पर शक कर बैठते थे। संस्कृत में कुटज रूप भी मिलता है और कुटज भी, दोनों ही मिलता है, कुटज भी मिलता है और कुटच भी मिलता है। मिलने को तो कुटज भी मिल जाता है। तो यह शब्द किस जाति का है, वे सोचते हैं कि कुटज शब्द आखिर किस जाति का है। आर्य जाति का तो नहीं जान पड़ता, क्योंकि ये लेखक को लगता है यह आर्य जाति का नहीं है। सिल्वा लेवी, अंडरलाइन करना, सिल्वा लेवी कह गए हैं कि संस्कृत भाषा में फूलों, वृक्षों और खेत बागवानी के अधिकांश शब्द आग्नेय भाषा परिवार के हैं। तो फूलों के नाम, पेड़ों के नाम, बगीचे के नाम, ये सब आग्नेय परिवार के भाषा परिवार से संबंधित हैं। यह भी वहीं का तो नहीं है, कहीं कुटज वृक्ष, कुटज जो नाम है यह आग्नेय भाषा से तो नहीं है। एक ज़माना था जब ऑस्ट्रेलिया और एशिया के महाद्वीप मिले हुए थे, तो हजारों साल पहले कहा जाता है ये पूरा विश्व जो है एक दूसरे से मिले हुए थे, एशिया और ऑस्ट्रेलिया एक साथ मिले हुए थे और धीरे धीरे जो है कोई भयंकर प्राकृतिक दुर्योग आने के कारण विस्फोट हुआ, जिसके कारण ये जो कॉन्टिनेंट है वह अलग हो गया होगा। तो हो सकता है ऑस्ट्रेलिया से यह नाम कुटज नाम एशिया में आया होगा। दोनों ही अलग हो गए। 19वीं शताब्दी के भाषा विज्ञान पंडितों को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि ऑस्ट्रेलिया के सुदूर जंगलों में बसी जातियों की भाषा एशिया में बसी हुई कुछ जातियों की भाषा से संबंध है। तो ऑस्ट्रेलिया के जंगल में बसे जो लोग हैं वहाँ की जो भाषा है बहुत कुछ एशिया की भाषा से भी मिलती जुलती है, तो उन्हें लगता है शायद यह नाम भी ऑस्ट्रेलिया से आया होगा। भारत की अनेक जातियाँ वह भाषा बोलती हैं जिनमें संथाल, मुंडा आदि भी शामिल हैं। तो संथाल जो लैंग्वेज है वह भी काफ़ी बहुत उनसे मिलती जुलती है। शुरू शुरू में इस भाषा का नाम ऑस्ट्रो एशियाटिक दिया गया था। पहले यह भाषा जो है इसका नाम क्या दिया गया था? ऑस्ट्रो एशियाटिक। दक्षिण पूर्व या अग्निकोण की भाषा होने के कारण इसे आग्नेय परिवार भी कहा जाने लगा है। अब हम लोग भारतीय जनता भी के वर्ग विशेष को ध्यान में रखकर और पुराने साहित्य का स्मरण करके इसे कोल परिवार की भाषा कहने लगे हैं। अंडरलाइन करो, अभी जो है यह भाषा जो है जिसे आग्नेय परिवार से माना जाता था इसे हम कोल परिवार की भाषा भी मानते हैं। पंडितों ने बताया कि संस्कृत भाषा के अनेक शब्द, अब देखो संस्कृत जो है भाषा ये सर्वग्रासी भाषा है, इसे अनेक शब्द जो अब भारतीय संस्कृत की अविच्छेद अंग बन बना है इसे श्रेणी की भाषा के हैं। कमल, कुंडम, कुडमल, कम्बू, कंबल, तांबलू आदि शब्द ऐसे ही बताए जाते हैं जो संस्कृत से हैं, जो ऑस्ट्रेशियाटिक से आया हुआ है। पेड़ पौधों, खेतों के उपकरणों और औजारों के नाम भी ऐसे ही हैं। Kutaj भी तो क्या आश्चर्य है, संस्कृत भाषा के शब्दों के संग्रह में कभी छूत नहीं मानी, न जाने किस किस नस्ल के कितने शब्द इसमें आकर अपने बन गए हैं। पंडित लोग इसकी छानबीन करके हैरान होते हैं। संस्कृत सर्वग्रासी भाषा है। अंडरलाइन करो, संस्कृत सर्वग्रासी भाषा है। तो संस्कृत को सर्वग्रासी भाषा इसलिए कहा गया है क्योंकि विश्व के विभिन्न प्रांत में संस्कृत के शब्द जो हैं उसको अपनाया गया है। आशा करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। फिर अगले क्लास में मैं पार्ट थ्री शुरू करूँगी।